अच्छी खबर है तमाम उन एस्पिरेंट्स के लिए जो waiting list का इंतजार कर रहे थे। मैं आपको बता दूं कि जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट ने ये मन बना लिया है कि वो waiting list को रिस्टोर करेंगे, यानी waiting list जो है वो बहुत जल्द रिवाइव होने वाली है। जिस समय आप ये खबरें सुन रहे थे कि शायद waiting list के प्रावधान को जो है वो अमेंड कर दिया गया है, यानी waiting list को स्क्रैप या पूरी तरह से खत्म कर दिया गया है, लेकिन मैं अब आपको बता दूं कि एडमिनिस्ट्रेटिव काउंसिल की एक मीटिंग हुई जिसे लीड कर रहे थे लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा, और उस मीटिंग में ऐतिहासिक फैसला हुआ कि तमाम पिछले साल की अगर मैं बात करूं अक्टूबर 2023 के बाद जितनी भी वहां पर waiting list जारी की गई थी, कहीं ना कहीं आप लोग इंतजार कर रहे थे कि क्या आप जॉब के भागीदार हैं या नहीं है। लेकिन अब मैं आपको बता दूं कि एक बार फिर से उन तमाम waiting list को जो है वो रिवाइव किया जा रहा है। इसलिए जितने भी एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए खबर जो है वो बहुत ज्यादा अच्छी है। Jammu and Kashmir Civil Services Decentralisation and Recruitment Rule 2010 in terms of SO 496 of 2023, Jammu and Kashmir Appointment of Class 4 Special Recruitment Rule 2022 vide number SO 497 और 2023, Jammu and Kashmir Combined Competitive Rules Examination Rule 2018 vide SO 493 of 2023। अ, इसके साथ मैं आपको बता दूं Business Regulation of JKPSC and JKSSB। अ, और मैं आपको साफ तौर पर यह बताने की कोशिश करूं कि यहाँ पर जो है एक फैसला लिया गया था, वो फैसला लिया गया था यहाँ पर 2023 में, यानी 7 सितंबर 2023 को। और तब आपने देखा कि तब भी लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ही थे जिसमें ये फैसला लिया गया था कि शायद अब waiting list के प्रावधान यानी जो वहां पर एक रूल है उसे खत्म कर दिया जाएगा। लेकिन फिर से एक फैसला आया यहाँ पर, जहां पर 19 फरवरी 2024 को, जिसमें एडमिनिस्ट्रेटिव काउंसिल की मीटिंग हुई जिसे हेड कर रहे थे जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा। उन्होंने एक बार दोबारा से कहा कि waiting list का जो यहाँ पर रूल है उसे जो है वो रिवाइव किया जाएगा, यानी तमाम जितने भी एस्पिरेंट हैं वो इंतजार कर रहे थे waiting list का, अब waiting list को दोबारा से रिवाइव किया जाएगा ताकि आप लोग जो है वो जॉब्स के भागीदार बन पाए। लेकिन मैं आपको बता दूं कि इसमें साफ तौर पर कहा गया था एडमिनिस्ट्रेटिव काउंसिल की मीटिंग में कि वन टाइम एक्सेप्शन होगी, यानी क्या होगा, 6 महीने के अंदर अंदर जो है इन वेटिंग लिस्टों को तैयार करना है। अब बहुत सारे बच्चों के लिए खास बात क्या है, यहाँ पर बहुत सारे बच्चों का लिस्ट में नाम आया, उन्होंने अपनी जॉब को ज्वाइन नहीं किया, उन्हें ऐसा लग रहा था कि आज भी हम उस ठंडे बस्ते में होंगे अगर हमने अपनी जॉब को ज्वाइन नहीं किया तो आज भी हमारी नौकरी वहां पर होगी। लेकिन यहाँ पर साफ तौर पर डिपार्टमेंट्स को हिदायत दी गई है कि किसी भी कारण कोई व्यक्ति अपनी जॉब को ज्वाइन नहीं कर पाया, उसे भी आप जो है waiting list में कंसीडर करें, यानी उसका जो खाली जगह है उसे भी आप लोग waiting list में डाल दें। क्योंकि यहाँ पर देखा गया कि जब सब इंस्पेक्टर के एग्जाम हुए उसके बाद में waiting list का जो है ऑप्शन वहां पर नहीं आया। लेकिन अब तमाम, अ, डिपार्टमेंट्स को कहा गया है कि आप waiting list का जो डाटा है उसे बनाइए, कोई भी पद यहाँ पर खाली रह गया, वैकेंसी रिक्त रह गई, आप उस वैकेंसी को जो है वो नई लिस्ट में डालिए। किसी भी तरह की कोई वैकेंसी, किसी भी तरह का कोई यहाँ पर जिस तरह से डेजिग्नेशन है, किसी भी तरह से कोई पद है वो खाली नहीं रहना चाहिए, उसे भरा जाएगा।
waiting list के हिसाब से। यानी लोग यहाँ पर इंतजार कर रहे थे, एस्पिरेंट यहाँ पर इंतजार कर रहे थे और अक्टूबर 2023 को जो फैसला लिया गया था कि शायद इस बार जम्मू कश्मीर से waiting list का ऑप्शन जो है वो हट जाएगा, उसे अक्टूबर 2023 से लेकर एक ऐतिहासिक फैसला हुआ 19 फरवरी 2024 को कि waiting list को दोबारा से रिवाइव किया जाएगा। अगर आप लोगों के पास कोई भी जगह खाली है तो आप उसे भी waiting list में डाल दें, उस कैंडिडेट का इंतजार ना करें जिसने किसी भी कारण जो है अपनी नौकरी को ज्वाइन नहीं किया। अब आपको बता दें कि बहुत थोड़ा सा समय यहाँ पर दिया गया है डिपार्टमेंट्स को, जो भी करना है छह महीने के अंदर अंदर करना है और डिपार्टमेंट को पता है कि हम रिक्रूटमेंट कराने में ज्यादा प्रोसेस यानी हमारा प्रोसेस लंबा चलता है, इसलिए उन्हें टाइम दिया गया है। चीफ सेक्रेटरी डॉक्टर लुल्लू जी की मैं बात करूं, उन्होंने भी इस फैसले में जो है वो बहुत बड़ा कदम निभाया, बहुत बड़ा रोल निभाया। उनके आने के बाद में जो है इस रूल को चेंज किया गया कि नहीं, waiting list का जो अमेंडमेंट है वो दोबारा से करना चाहिए और waiting list का प्रावधान जो है वो होना चाहिए, क्योंकि बहुत से बच्चे जो है वो एस्पिरेंट्स की अगर मैं बात करूं, बहुत से एस्पिरेंट्स ऐसे हैं जिनका लक जो है waiting list पर भी निर्भर रहता है। लेकिन अब साफ तौर पर ऐसा कहा गया है कि ये सारी पोस्टें री एडवर्टाइज होंगी, चाहे किसी ने ज्वाइन की, चाहे किसी ने ज्वाइन नहीं की, चाहे किसी की कोई भी मजबूरी रही हो, लेकिन अब इन सारी पोस्टों को री एडवर्टाइज किया जाएगा। और साफ तौर पर कैंडिडेट्स को जो है बोला गया है कि आप लोग यहाँ पर अपना ध्यान रखें अगर आपका नाम यहाँ पर आता है। और सबसे बड़ी बात, जिन लोगों की यहाँ पर ओवर एज हो चुकी है, शायद उनके लिए कोई एक नया रूल यहाँ पर निकाला जाएगा, लेकिन अभी जितने भी नाम waiting list में थे वो दोबारा शायद आपको एक बार देखने को मिल सकते हैं। और waiting list को दोबारा से रिवाइव करने का जो है जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट ने एक बड़ा फैसला लिया। ये फैसला आने वाले समय में एस्पिरेंट की तकदीर बदल कर रख देगा और एस्पिरेंट्स को काफी ज्यादा फायदा होगा इस फैसले से।